आज की जो वाइड बोर्ड की प्रेजेंटेशन है फार्मेसी टिकनेशन फार्माकोलोजी यूनिट फाइव में हम पढ़ रहे हैं ऐसी ड्रग्स जो के इससे प्रिपेस्द दो लेक्षर्स के अंदर हमने पढ़ लिया है इसके बाद हम पढ़ लिया है angiotensin receptor blockers आज की जो third drug है इसके बारे में हम पढ़ेंगे किस तरह से ये congestive heart failure में use होती है या तो ये hypertension के अंदर इस्तमाल होती है angina की conditions के अंदर भी इसको इस्तमाल किया जाता है लेकिन आज की जो presentation है इसके अंदर हमने इसको congestive heart failure के तोर पे लेना है और इस drug का mechanism of action जो है वो हमने देखना है कि किस तरीके से ये congestive heart failure को cure करती है या treat करने के लिए इसका mechanism of action क्या है तो सबसे पहले students हम देखते हैं कि इसका नाम जो है वो है sodium nitroprosid ये direct vasodilators drugs की category में आते हैं सबसे पहले students हमेशा मैं आप से कहता हूँ कि जब भी आप किसी terms के बारे में पढ़ा करें तो उसको एक दफ़ा breakdown किया करें उसको cut किया करें और देखा करें कि उस terms के अंदर क्या चुपा हुआ है सबसे पहले एक लफज है vaso ठीक है उसके साथ plus dilate इसका मतलब है vaso का मतलब है blood vessels, खून की नालियां और dilate का मतलब है इसका diameter का ज्यादा हो जाना यनि इसको dilate कर देना अब ऐसी तमाम इस category की तमाम जो drugs हैं वो vaso dilators है direct vaso को dilate करती हैं जिसका वज़ा से जो यहाँ पे peripheral resistance है blood vessels के अंदर वो कम हो जाती है तो सबसे पहले जो है वो इसका mechanism of action इन keywords से देखें इन keywords को follow करती हुए देखेंगे कि यह किस तरीके से जो drug है वो काम करती है सबसे पहले है vaso dilator used to treatment of heart failure and hypertension यह हम पढ़ रहे हैं कि hypertension के अंदर जो है यह sodium nitroprosid किस तरह इस्तमाल होते हैं इस category की जितनी भी drugs है जो direct vasodilator हैं वो इस्तमाल होती है या तो heart failure के अंदर या hypertension के अंदर hypertension, hypertension blood pressure का कम हो जाना और hypertension blood pressure का ज्यादा हो जाना यह cardiac failure में और hypertension दोनों में यह drugs इस्तमाल होती है उसके बाद अगला keyword कहता है कि vasodilator cause relaxation of smooth muscles of blood vessels by direct acting यानि इस category के जितनी भी drug है वो क्या करती है कि हमारी arteries और veins के जो smooth muscles हैं उनको relax करती है इसकी सबसे बड़ी मैंने जो example देता हूँ या इस तरह करते हैं कि उस example से पहले जो मैंने यहां पर whiteboard पे दो diagram ड्रा किये हुए है एक मैंने normal blood vessels का diagram ड्रा किया है दूसरा मैंने constricted blood vessels का diagram ड्रा किया है अब देखते हैं कि constricted blood vessels क्यों हुई और उसके बाद normal blood vessels जो है वो उसकी वज़ा क्या हुई या हम कह सकते हैं कि normal blood vessels क्या है और constricted blood vessels क्या है students देखे अगर यहां पर एक normal blood vessel present है body के अंदर अगर वो arteries की vessels है या तो वो veins की vessels है तो उनके अंदर जो blood का flow है वो normal होगा और जो blood का flow है वो constriction ना होने की वज़ा से easily उस artery या vein से गुजर रहा होगा अब दूसरी तरफ देखे अगर कोई constricted blood vessels है अगर उसका diameter कम है तो वहां पर जो blood का flow है वो वो मतासर होगा इस resistance की वज़ा से कि उस जो vessel है उसका diameter ही कम है अगर किसी blood vessels का diameter कम है तो जो हमारा heart है उसको ज्यादा यानि इसके अंदर resistance ज्यादा होगी जिसकी वज़ा से heart जो है वो उसकी contraction या contractility ज्यादा होगी जिसकी वज़ा से या तो hypertension होगी या cardiac जो failure है उसकी तरफ heart जाएगा अगर अगर इनकी अंदर किसी ना किसी तरीके से ऐसा किया जाए कि इनकी अंदर यानि इनका जो constructed blood vessels है इनका diameter कम है अगर इनके diameter को ज्यादा कर दिया जाए यानि इनको normal level तक लाया जाए तो easily इनसे blood का flow हो जाए तो फिर यह जो हमारे पास symptoms होगी heart failure की या तो high blood pressure की hypertension की इस symptoms को हम remove कर सकते हैं तो students अगर हम यह sodium nitroprosate drugs का इस्तमाल करते हैं तो यह क्या करती है कि यह इस constructed जो blood vessels है इसके जो इसका जो diameter है उसको normal की तरफ लेकर आती है यह normal blood vessels है normal blood vessels होगी तो उसमें से जो blood का flow है वो easily होगा जिसकी वज़ए से hypertension जो काज हो रही थी वो कम होगी और जो heart की contractility थी उसके अंदर जो है वो कमी होगी जिसकी वज़ए से heart failure की तरफ नहीं जाएगा वो efficiently अपना work करेगा तो students अब यह drug क्या करती है कि यह blood vessels जो है उनको directly तोर पर क्या करती है रिलाक्स करती है और उनको constricted blood vessels को normal blood vessels की तरफ लेकर जाती है जिसकी वज़ए से जो है वो blood का flow in vessels से easily हो जाता है और hypertension या तो फिर heart failure से जो है वो निजात मिल सकती है यह keywords कहता है कि vessel dilator cause relaxation of smooth muscles यानि smooth muscles को कि skin smooth muscles को यह relax करती है blood vessels के smooth muscles इसकी वज़ए से इनका diameter ज्यादा हो जाता है blood easily इन से जो है वो गुजर सकता है अब अगला keyword कहता है कि sodium nitroprosate is the mixed vessel dilator यानि यह mixed vessel dilator इसलिए है कि यह एक तो arteries के जो arteries blood vessels है उनका diameter ज्यादा करता है और दोसर नमर पर veins जो blood को दिल की तरफ लेकर जा रही होती है deoxygenated blood को उनका diameter या उनको भी relax करता है अब students next है pharmacological action sodium nitroprosate is an emergency drug acting act directly to relax smooth muscles of arteries and veins अब students यह sodium nitroprosate drug है यह emergency के अंदर इस्तमाल होती है उसकी वज़ा यह है कि इसका rapid action है rapid action कहां पर है smooth muscles के उपर है वह arteries के भी हो सकते हैं या veins के हो सकते हैं या students यह artery के muscles को भी relax करती है और जो veins के muscles है उसको भी relax करती है जिसकी वजह से उनके अंदर जो constriction cause हुई है उस relaxation के वजह से उसका diameter ज्यादा हो जाता है और blood का flow जो है वह easily जो easy हो जाता है blood का flow जो है वह efficiently हो जाता है और जो peripheral resistance है वह कम हो जाती है जिसकी वजह से hypertension के अंदर भी इसको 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 जो है वह heart failure में भी इसको इसको जाता है और अपना जो है वह action शो करती ती है उसके बाद students 3-patic uses की बात कि जाए तो यह heart failure की अंदर इस्तमाल होने वुली ड्रग है इस category की depends on your hypertension के अंदर इसके इसका इसको इसका इसका के बारे में आपको बता चुका हूं कि ब्लड प्रेशर का नार्मल से ज्यादा हो जाना और इसी वज़ा से जो हार्ट फेलियर काज हो रही थी उसके लिए भी इसको यूज किया जाता है आप स्टुडेंट्स एडवर्स इफेक्ट की बात करें कि यह जितने भी वैसोडलेट रट से लिए डारट फेलियर द्राट इस इसको फेलियर की द्रग्ध निका एडवर्स इफेक्ट क्या है एक तो यह किरिक काुज करती है यहनी इनकी वज़ासे इनके अगर एडवर्स एफेक्ट देखने को मिलते है तो सर में दर्द होता है यहनि ऑ Crispy वॉमिटंग जो symptoms अ अमीद है कि आपको समझा चुकी होगी अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें बहुत शुक्रिया अगली जो हमारी ड्रग होगी उसके साथ दोबारा मुलकात होगी असलाम अलेकम